हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, अपनी तबीयत का ध्यान रख रहे होंगे, क्योंकि बदलते मौसम में चीज़ें बदल रही हैं, तो अपनी तबीयत का विशेष ध्यान रखें। एंड यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये लेक्चर 14 है। सुबह छः बजे करंट अफेयर्स क्विज़ आता है। 2023 के पूरा करंट अफेयर्स को मैक्स टू मैक्स क्वेश्चंस को वहाँ पर कवर करने की कोशिश की गई है हर टॉपिक से। यहाँ पर हम पी वाई क्यू देख रहे हैं जो कि घटना चक्र आधारित है, आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। तो बिल्कुल भी एक भी प्रश्न स्किप ना करें, एक भी वीडियो को स्किप ना करें। अगर नहीं देख रहे हैं लेक्चर्स को तो प्लीज़ देखना शुरू करिए, लोगों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियोस को लाइक करना भी बिल्कुल ना भूलें। चलिए, जो लोग नए हैं उनको बता देना चाहती हूँ, आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर, मेरे टेलीग्राम हैंडल पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरे द्वारा जो भी आज तक पढ़ाया गया उनके सबके पीडीएफ और लिंक इत्यादि आपको यहाँ अवेलेबल हो जाएंगे। कोई क्वेरी है, ठीक है, कोई इंक्वायरी है तो आप मुझसे इस पर या फिर यहाँ पर पूछ सकते हैं। बात करते हैं आज के अपने प्रश्नों की। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए निम्नलिखित में से किसे नामित किया था? आनंद, महाकश्यप, उपाली। ओके फाइन, ये टच हो रहा है मे बी इस वजह से। चलिए, तो यहाँ पर इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं आपका आनंद, महाकश्यप, उपाली, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कुशीनारा में मल्लों के जो सालवन में क्या हुआ कि विश्राम के दौरान उनकी मृत्यु से पहले बुद्ध ने भिक्षुओं को निकट बुलाकर, पास में बुलाकर कुछ धर्मोपदेश दिया। जैसे आनंद, शायद तुम ऐसा सोचो कि हमारे शास्ता चले गए, हमा, हमारा शास्ता नहीं है। आनंद, ऐसा मत समझना। और मैंने जो धर्म और विनय, तो यहाँ पर क्या है कि मैं इन्होंने कहा कि इस प्रकार से स्पष्ट होता है कि बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसी को नामित नहीं किया था, बल्कि अपने उपदेशों को ही मार्गदर्शक बताया था। ठीक है, अगला प्रश्न है अष्ट, यानी कि <laughs> कहने का तात्पर्य है कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इन्होंने ऐसा कोई किसी को नामित नहीं किया था, तो ऑप्शन डी यहाँ हो जाएगा। इसका अगला प्रश्न क्या है, अष्टांग मार्ग की संकल्पना अंग है। दीपवंश की विषय वस्तु का, दिव्यावदान की विषय वस्तु का, महापरिनिर्वाण की विषय वस्तु का, धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र की विषय वस्तु का। देखिए, पिछले लास्ट दो तीन वीडियो से हम बौद्धिज्म पर काफ़ी प्रश्न कवर कर चुके हैं, तो अभी तक पिछले वीडियोस नहीं देखे तो देख लीजिए, उसमें भी काफ़ी चीज़ें एक्सप्लेन की जा चुकी हैं। देखिए, गौतम बुद्ध ने जो चतुर्थ आर्य सत्य में दुख निरोध का उपाय बताया, इसे दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा कहा जाता है। इसे मध्यमा प्रतिपदा या मध्यम मार्ग भी कहते हैं। और इस मध, ये इस मध्यम प्रतिपदा में आठ सोपान है, इसलिए इसे आष्टांगिक मार्ग भी कहते हैं। ये आठों सोपान है: सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मा, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। आष्टांगिक मार्ग धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र विषय वस्तु का अंग है। ठीक है, तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाता है, ऑप्शन डी हो जाएगा, धर्म चक्र प्रवर्तन। ठीक है, इसके बाद गौतम बुद्ध के बारे में निम्न में से क्या सत्य है? वे कर्म पर विश्वास करते थे, आत्मा का शरीर में परिवर्तन मानते थे, निर्वाण प्राप्ति में विश्वास करते थे, ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते थे। तो यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। अब क्या होता है, जैसे ये प्रश्न जब पूछा गया था ना यूपीपीएससी में, तो इसमें दिया गया कि इस प्रश्न का उत्तर नहीं है। अब समझिए क्या है, महात्मा बुद्ध जो है वो कर्म सिद्धांत में विश्वास करते थे, वे आत्मा में विश्वास नहीं करते थे। वो आत्मा में विश्वास नहीं करते हुए भी पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। बुद्ध के अनुसार चेतना यानी कि कर्म फल का पुनर्जन्म होता है और वे निर्माण प्राप्ति में भी विश्वास करते थे, लेकिन ईश्वर की सत्ता सत्ता में विश्वास नहीं करते थे। इसलिए पहला और तीसरा यहाँ पर सही है, लेकिन हमारे ऑप्शंस में यहाँ पर दिया नहीं गया। समझ गए ना आप क्या कहने का तात्पर्य है। चलिए, तो इस प्रकार से इस प्रकार से भी प्रश्न ऐसे कभी कभी पूछ ले जाते हैं जिसमें होता है ना कि आंसर्स के ऑप्शंस नहीं दिए होते, तो उसको या तो निकाल दिया जाता है फिर बाद में क्वेश्चन को, या फिर कंपनसेट के लिए कुछ किया जाता है, है ना। त्रिपिटक क्या है? तो देखिए त्रिपिटक के बारे में क्या है, गांधी के तीन बंदर, ब्रह्मा विष्णु महेश, महावीर के तीन नगीने, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। तो समझ आ रहा है बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है ये, है ना। त्रिपिटक जो है वो बौद्ध ग्रंथ में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बुद्ध की मृत्यु के बाद उनकी शिक्षाओं को संकलित करके तीन भागों में बांटा गया और इन्हीं को त्रिपिटक कहते हैं। ये है विनय पिटक, ठीक है, फिर सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। क्लियर है। दूसरा क्या है, त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, अभी हमने समझा। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? जैन, हिंदू, पारसी, बौद्ध, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसकी है? समझ आ रहा होगा, ऑप्शन डी। देखिए इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, घुमा फिरा के कैसे आपसे वही सारे प्रश्न रिपीटेड मोड पे पूछे जा रहे हैं, पर वही है कि हमको बेसिक पता होगा तो चीज़ें हो जाती हैं। त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बौद्धों से। क्लियर है यहाँ पर, ठीक है। इसमें ज़्यादा सर मारने की ज़रूरत ही नहीं है, आप एक ही चीज़ को रिपीटेड मोड पे पढ़ रहे हैं, समझ जाना चाहिए। निम्नलिखित में से किस बौद्ध धर्म धर्म ग्रंथ की संघ जीवन के नियम होते हैं? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, दीघ निकाय, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और विशाखा शास्त्र। तो अब विनय पिटक जो है, विनय पिटक देखेंगे संघ संबंधी नियम और आचरण की शिक्षाएं देता है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है, सुत्त, विनय, अभिधम्म और उपयुक्त सभी। तो देखिए अब ये ये किससे संबंधित है? ये आपका अभिधम्म पिटक से संबंधित है। क्यों? क्योंकि अभिधम्म पिटक दार्शनिक सिद्धांत की बात करता है, ठीक है, दार्शनिक सिद्धांत की बात करता है। यमक बुद्ध पिटक किससे संबंधित है? अभिधम्म, अभिधम्म से संबंधित है, इसलिए प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी है। निम्नलिखित में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध ने नैतिक एवं सिद्धांत प्रवचन संकलित है? विनय पिटक, जातक कथा, अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक। देखिए यहाँ पर जो है अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांत का संग्रह मिलता है और ये प्रश्न जो है इसमें देखिए पूछा गया है कि अभिधम्म के अंतर्गत सात ग्रंथ सम्मिलित है, जैसे कि धम्म संगणी, विभंग, धातु कथा, पुग्गल पंचती, कथा वस्तु, यमक और, और पट्ठान पट्ठान, ठीक है। यानी कि इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा।
क्लियर है? अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है? त्रिपिटक, बुद्ध धर्म और संघ और अभिधम्म पिटक, और फिर है आपका यहाँ पर सत्य, अहिंसा और करुणा। ठीक है तो देखिए सुत्त पिटक में क्या है, महात्मा बुद्ध ने नैतिक और एवं सिद्धांत संबंधी प्रवचन संकलित है, यानी कि इसमें बौद्ध धर्म के सिद्धांत और उपदेश संग्रह हैं, जबकि विनय पिटक में संघ संबंधी नियम और दैनिक जीवन संबंधी आचार विचार, विधि निषेधों आदि का संग्रह है। जातक कथाओं में बुद्ध के पहले की जन्म कहानियाँ भी संग्रहित की गई हैं। यानी कि यहाँ पर देखिए, अब देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है वो हमारा ऑप्शन, माफ़ी चाहती हूँ, कुछ प्रश्न में हमें लगता है कुछ तो गड़बड़ है, मे बी मेरे बताने में मुझे लगता है कुछ गड़बड़ हुई है। ठीक है, हम इसको वापस समझते हैं। I am so sorry, थोड़ा सा ये ऊपर नीचे प्रश्न हुए हैं। ठीक है, प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक सिद्धांत प्रवचन संकलित हैं? तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। ठीक है, तो अब ऑप्शंस दिए गए हैं, यहाँ पर कह रहे हैं कि महात्मा बुद्ध के नैतिक और सिद्धांत जो है, नैतिक एवं सिद्धांत प्रश्न किसमें संबंधित है? तो यहाँ पर सुत्त पिटक में महात्मा गांधी, महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधी प्रवचन इसमें संकलित है, यानी कि बौद्ध धर्म के सिद्धांत और उपदेश संग्रह हैं। जबकि विनय पिटक में क्या है कि संघ संबंधी नियम और दैनिक जीवन संबंधी आचार विचारों, विधि निषेधों, इनका संग्रह, जबकि जातक में जातकों में बुद्ध के पूर्व जन्मों की कहानियाँ, यानी कि इसका ऑप्शन डी यहाँ पर सुत्त पिटक हो जाएगा। क्लियर है? इसके बाद बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय? त्रिपिटक, बुद्ध धर्म, संघ, शील समाधि संघ, सत्य अहिंसा करुणा। बुद्ध धर्म और संघ बौद्ध धर्म में त्रिरत्न है। बुद्ध की मृत्यु के बाद उनकी शिक्षाओं को संकलित कर तीन भागों में बांटा गया, इन्हीं को त्रिपिटक कहा जाता है। ये त्रिपिटक कौन कौन से? विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। स्पष्ट हो रहा है ना? आगे बढ़ते हैं। बौद्ध संघ के में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। श्रावस्ती में, वैशाली में, राजगृह में, कुशीनगर में। तो ये आपकी दी गई थी, देखेंगे आप कि ये आपको दी गई थी। जब बात करते हैं कि बौद्ध संघ में, ठीक है, बौद्ध संघ में आप देखेंगे कि यहाँ पर भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों में प्रवेश की अनुमति किस बुद्ध के द्वारा दी गई थी, तो किसमें दी गई थी? श्रावस्ती में, राजगृह में, वैशाली में, कुशीनगर में। तो ये देखेंगे आप वैशाली में दी गई थी। तो अपने प्रिय शिष्य जो थे आनंद के कहने पर बुद्ध ने वैशाली में स्त्रियों को बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में प्रवेश की अनुमति प्रदान की थी। और बौद्ध संघ में सबसे पहले शामिल होने वाली स्त्री का क्या नाम था? महाप्रजापति गौतमी थी। ठीक है, क्या नाम था? महाप्रजापति गौतमी। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। कल से मैं सोच रही हूँ काम करती हूँ कि वीडियोस के एंड में एक दो क्वेश्चन मैं आपको ऐसे दूंगी जिसके आंसर मैं नहीं बताऊंगी, फिर बाद में आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसमें मैं आपको आंसर दे दूंगी या, या पीडीएफ के दौरान उसके आंसर दे दिया करूंगी। तो इससे क्या है कि आप भी थोड़ा सा प्रैक्टिस इसके साथ साथ इस तरह से भी हो जाएगी, चलो भाई इतने क्वेश्चन देखे, आज हम दो क्वेश्चन अपनी मर्जी से करते हैं या कुछ क्वेश्चन ऐड ऑन करके अपनी मर्जी से उसके आंसर देते हैं। ठीक है, तो फिलहाल क्या करना है हमें, यहाँ पर हम आपको thank you बोलते हैं यहाँ तक वीडियो को सुनने के लिए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
और वीडियोस को शेयर करना दोस्तों के साथ बिल्कुल ना भूलें। कमेंट ज़रूर करें, कोई क्वेरी है, कोई प्रश्न है, कोई इंक्वायरी है तो आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। इन दोनों प्लेटफॉर्म पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धीरे धीरे हम और नए सारे प्रोग्राम्स लेकर आ रहे हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन वीडियोस को पहुंचाइए ताकि लोग सब्सक्राइब करें, वीडियोस को देखें, ताकि जो हम मेहनत कर रहे हैं उसका सही रिज़ल्ट हमारे सामने उपस्थित हो और हम भी और डेडिकेशन के साथ मेहनत कर सकें। तो इसलिए आपका सहयोग, आपका साथ, आपकी उपस्थिति अनिवार्य है। तो प्लीज़ इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।